स्वागत है दोस्तों आप सभी का। आज की वीडियो ना बहुत ही स्पेशल होने वाली है, क्योंकि जो बिगिनर्स होते हैं ना, उनको जब देखिए वो जब भी ट्रेड ऐसा लगाते हैं कि अगर किसी भी पॉइंट से, जैसे कि यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो किसी पॉइंट से अगर मान के चलते हैं मार्केट अगर जा रहा है ऊपर, तो यहाँ पे क्या करते हैं, चलो यार मार्केट ऊपर जा रहा है तो यहाँ पे हम लॉन्ग कर देते हैं। जैसे ऊपर के लिए ट्रेड लेते हैं, मार्केट क्या होता है वहाँ से रिवर्स आ जाता है, ठीक है। और जैसे ही किसी पॉइंट पे मान के मान के चलते हैं मार्केट अगर नीचे आ रहा है तो सोचते हैं चलो मार्केट नीचे जा रहा है तो यहाँ पे हम चलो शॉर्ट कर देते हैं, ठीक है, यहाँ पे शॉर्ट कर देते हैं, लेकिन मार्केट फिर से वहीं से रिवर्स हो जाता है। ऐसा होता होगा आपके साथ। और कभी-कभी बहुत सारे लोग ऐसा सो करते हैं प्लान कि यार मार्केट जैसे कि यहाँ से पंप हुआ है इतना तक, जैसे मान के चलते हैं ये वाला अगर आप देख रहे हैं यहाँ तक, यहाँ तक, जैसे यहाँ से यहाँ तक पंप हुआ है तो चलो यहाँ से जो है ना कभी बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया, चलो यहाँ से हम शॉर्ट करते हैं, लेकिन मार्केट क्या होता है कंटिन्यू कर जाता है, ऊपर की तरफ चला जाता है। कभी-कभी क्या होता है जैसे कि मार्केट यहाँ से यहाँ तक गिरा है, जैसे मान के चलते हैं इस पॉइंट पर गिरा, तो उनको लगता है, उनको लगता है कि यार चलो यहाँ से मतलब लास्ट टाइम मार्केट यहाँ तक आया था, अब यहाँ से जो है ना कि बाउंस बैक करके ऊपर जाएगा, लेकिन हुआ क्या कि मार्केट जो है ना कि सीधा यहाँ से नीचे चला गया। तो ऐसा मतलब आप लोगों के साथ होता होगा। ये क्यों होता है? क्योंकि आपको पता ही नहीं कि मार्केट की जो साइकिल होती है ना वो कितने फेज में होती है, और मतलब ये जो पूरा जो फेज होता है ना वो हमेशा चेंज होता रहता है। कभी एक फेज में रहेगा तो दूसरे फेज में इंटर हो जाएगा, फिर दूसरे के बाद तीसरा फेज आएगा, चौथा आएगा, फिर वापस से पहले फेज में आ जाएगा, ठीक है। ये आप जब तक नहीं समझ पाएंगे ना तब तक आप मार्केट आपको ऐसे गच्चा देता रहेगा, मतलब आप सही प्रेडिक्ट कर ही नहीं पाएंगे मार्केट अब कहाँ जाने वाले, क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि कौन सा साइकिल में चल रहा है, मतलब मार्केट किस फेज में चल रहा है, ठीक है। तो आज हम इसको समझने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पूरा वीडियो मिस मत करिएगा, क्योंकि इस तरह की वीडियो जनरली मार्केट में या फिर यूट्यूब पे आपको देखने को नहीं मिलेंगे, है ना। तो यहाँ पे चलिए हम देख लेते हैं कि कितने फेज होते हैं मार्केट के। तो यहाँ पे हम बात करें जो पहला फेज होता है मार्केट का, ऐसे होता है, उसको हम बोलते हैं अक्यूमुलेशन फेज। इसमें क्या होता है कि एक्यूमुलेशन का अगर हिंदी में हम मतलब समझें ना तो उसका मतलब होता है कलेक्ट करना, मतलब इकट्ठा करना, एकत्रित करना। तो यहाँ पे क्या होता है, इस जोन में मार्केट में जो है ना कि मार्केट इस तरह से साइडवेज, इसको साइडवेज भी आप बोल सकते हैं, मार्केट इस तरह से करेगा, लोग इसमें ना मतलब दबा के जो है ना शेयर बाई कर रहे होंगे, या फिर जो भी crypto की अगर बात करें तो वहाँ पे बाइंग चल रही होगी, ठीक है। बहुत आपस में फाइटिंग चल रहा होगा कि मतलब यहाँ पे सेलर्स भी हो सकते हैं, बायर्स भी हो सकते हैं। तो इसको बोलते हैं अक्यूमुलेट करना, मतलब लोग अपना अपना इकट्ठा कर रहे होंगे माल, ठीक है, माल इकट्ठा कर रहे होंगे और इस पर्टिकुलर इस जोन में ऐसा हो रहा होगा, जो भी चीज़ें हो रही होंगी। उसके बाद अचानक से आप देखते हैं कि ब्रेकआउट हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे सब लोग थोड़ा थोड़ा माल अपने पास जेब में भर रहे होते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि यहाँ पे जो है ना कि ओवर सोल्ड हो चुका है, अब यहाँ से प्राइस इसे सस्ता नहीं होगा। और होगा क्या कि सब लोग चलो यहाँ पे खरीद लेते हैं मार्केट, मतलब जो भी है, ठीक है, उसको खरीदते हैं, क्योंकि इससे सस्ता नहीं होगा तो फिर हम ऐसी अपॉर्चुनिटी जो है ना मिस कर जाएंगे। तो यहाँ पे जैसे ही इसका ब्रेकआउट होगा तो उनको जो है ना कि यहाँ से प्रॉफिट होने लगता है। अब यहाँ पे ये, ये हो गया एक्यूमुलेशन फेज। एक्यूमुलेशन फेज खत्म हो जाता है, दूसरा फेज चालू होता है जिसको हम बोलते हैं एडवांसिंग फेज। एडवांसिंग फेज आप इसको ट्रेंड मतलब ट्रेंडिंग मार्केट भी कह सकते हैं, जो कि बुलिश ट्रेंड शुरू होता है। तो मार्केट यहाँ से क्या होगा, ऐसे जाएगा, फिर थोड़ा नीचे आएगा, थोड़ा ऊपर जाएगा, थोड़ा नीचे, थोड़ा ऊपर, इस तरह से मार्केट जो है ना कंटिन्यू करता है। इसको हम बोलते हैं एडवांसिंग फेज। ये दूसरा फेज हो जाएगा एडवांसिंग फ़ेज़, ठीक है, ये हो गया। तो इसमें क्या होता है, आप ये देखिए मार्केट जब भी ऊपर की तरफ ऐसे निकलता है ना तो सीधे ऊपर नहीं जाता है, ठीक है। आप बड़े टाइम फ्रेम में देखते होंगे, अगर एक घंटे में आप देख रहे हैं तो इस तरह से देखिए, एक बड़ी कैंडल यहाँ पे बनी, एक बड़ी कैंडल यहाँ पे बनी लगातार, तो आपको लगेगा कि यार ये तो सीधा ही ऊपर गया। लेकिन अगर आप छोटे टाइम फ्रेम में इसको देखेंगे ना तो भी आपको उसमें भी आपको ऐसे ऐसे मार्केट जाता हुआ दिखाई देगा, इस तरह से ही दिखाई देगा। मतलब होता क्या है, मार्केट जो है ना कि थोड़ा सा पुल बैक करता है। आप इसको जो है जैसे कि यहाँ यहाँ तक गया था मार्केट और यहाँ से यहाँ तक गया, तो इसको आप पुल बैक भी बोल सकते हैं, ठीक है। इसको आप जो है ना रिट्रेसमेंट भी बोल सकते हैं, इसको आप जो है कि बोल सकते हैं कि करेक्शन लिया है। ये आप ये सब वर्ड जो होते हैं ना, इससे आप घबराइएगा नहीं, मतलब सारे का मतलब एक ही होता है। चाहे आप इसको पुल बैक बोलिए, रिट्रेसमेंट बोलिए, या फिर आप बोलिए करेक्शन। मतलब मार्केट यहाँ तक गया इस पॉइंट तक, उसके बाद ये मार्केट यहाँ से करेक्शन लिया, अब उसके बाद ऊपर जाएगा। तो अब ये जहाँ तक पहले गया था इसको हम बोलते हैं भैया हायर हाई, ठीक है, हायर हाई बोलते हैं। उसके बाद ये नीचे आया, यहाँ तक आया, इसको हम बोलते हैं हायर लो, क्योंकि मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है इसलिए हायर हाई और हायर लो बोलते हैं। अब यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट ऊपर गया तो पुराना जो हायर हाई था इसको ब्रेक करके यहाँ पे ऊपर गया तो एक नया हायर हाई बनाया, तो ये हायर हाई इसको आप टू ऐसा नाम दे सकते हैं। उसके बाद जब ये नीचे आ रहा होता है तो जो ये पुराना एच एल था, मतलब हायर लो था, उसको ब्रेक करके नीचे नहीं आता है, मतलब यहीं से ऊपर चला जाता है, इसको बोलेंगे नया हायर लो लगाया लगाया है मार्केट। जब तक ये नया हायर हाई नया हायर लो लगता रहेगा तब तक मार्केट ट्रेंडिंग में ही रहेगा, ठीक है। मार्केट मतलब एडवांसिंग फेज में रहेगा, जो कि मैंने यहाँ पे ये वाला फेज बताया आपको। तो इस तरह से जब ऊपर गया तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि नया हायर हाई लगा, ये हायर हाई हो गया, फिर से नीचे आया, पुल बैक किया, या फिर आप रिट्रेसमेंट कह लीजिए, या फिर आप जो है ना कि आ, क्या बोलते हैं उसको, करेक्शन कह लीजिए, नया यहाँ पे एच एल लगाया, ठीक है, ये हो गया। अब कभी किसी पॉइंट पे ऐसा आपको देखने को मिलेगा, है ना, आपको देखने को मिलेगा ये जो नया हायर लो यहाँ पे लगा है, ये हायर लो ना लगा कि प्रीवियस हायर लो को यहाँ पे ब्रेक करके नीचे आ जाएगा, ठीक है। इस वाली लाइन को मैं यहाँ पे आगे बढ़ा देता हूँ, तो ये ब्रेक करके नीचे आ गया। तो अब आप यहाँ पे थोड़ा संभल जाइए, मतलब दया कुछ तो गड़बड़ है वो वाली बात आ जाएगी, क्योंकि यहाँ पे इसने क्या किया, पुराने हायर लो को ब्रेक कर दिया, ठीक है, यहाँ से ब्रेक कर दिया। तो अब हो सकता है कि यहाँ से मार्केट रिवर्स कर सकता है, ठीक है। जैसे ये ब्रेक करेगा उसके बाद ये थोड़ा सा यहाँ से ऊपर जाएगा। अब ये ये एक तरह से सपोर्ट और रेजिस्टेंस मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में बताऊंगा, ठीक है। यहाँ यहाँ से क्या होगा, ये एक तरह से रेजिस्टेंस का काम करेगा, क्योंकि यहाँ पे लास्ट टाइम मार्केट यहाँ से ऊपर गया था, अब ये यहाँ से उसको फिर से नीचे की तरफ धकेल सकता है, ठीक है। तो यहाँ से जो ना डाउन ट्रेंड शुरू हो सकता है, जब तक वो हायर पुराना पिछला हायर लो ब्रेक नहीं करता है तब तक मार्केट नीचे नहीं जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो भैया ये क्या हो गया, एडवांसिंग फेज, ठीक है। जैसे एडवांसिंग फेज यहाँ तक ऊपर चल, चलता चला जाएगा, जब एडवांसिंग फेज कंप्लीट हो जाएगा तो अब एक नया फेज चालू होगा, उसको हम यहाँ पे बोलते हैं, जैसे ये ये यहाँ से एडवांसिंग फेज चला, नया हायर हाई लो बनाता हुआ, उसके बाद मार्केट किसी पॉइंट पे आके फिर से यहाँ पे रुक सकता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, यहाँ पे जैसे मार्केट कंसोलिडेशन में चला जाएगा, कंसोलिडेशन इन द सेंस मतलब आप समझिए कि बहुत ही मशक्क़त उसको करना पड़ रहा है, बहुत ही दम लगा रहा है, ऊपर नीचे कर रहा है। तो यहाँ पे क्या होता है ना, इसको हम, ये जो फेज होता है इसको हम बोलते हैं यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन फेज, ठीक है। मतलब यहाँ से अब वितरण मतलब बांटा जाएगा या फिर यहाँ से, यहाँ से जो है सप्लाई छोड़ी जाएगी। ये जो मैंने आपको बताया था एक्युमुलेशन, वो था मतलब आपका डिमांड जोन, उसको भी डिमांड भी जोन भी कह सकते हैं, ठीक है। इसको जो डिस्ट्रीब्यूशन जोन है या फिर डिस्ट्रीब्यूशन फेज है, इसको आप बोल सकते हैं मतलब सप्लाई जोन, ठीक है। यहाँ से सप्लाई छोड़ी जाएगी। जैसे कि जो भी इन्होंने, जिन्होंने भी यहाँ पे बाई किया था, आ, मतलब डिमांड जोन या कह लीजिए या फिर जो है कि एक्युमुलेशन फेज कह लीजिए, जिन्होंने, जिन्होंने यहाँ पे बाई किया था एडवांसिंग फेज के दौरान जो है कि वो लोग अपने प्रॉफिट में आए। उसके बाद जब ये तीसरा वाला फेज यहाँ पे चालू हुआ डिस्ट्रीब्यूशन, तो यहाँ पे क्या होती है, प्रॉफिट बुकिंग होती है, ठीक है। प्रॉफिट बुकिंग होगी तो जितने भी यहाँ पे बाई किए थे वो सब यहाँ पे सेल करेंगे, ठीक है। सेल करेंगे तो कुछ लोग क्या करेंगे ना, यहाँ पे कुछ लोग एंट्री भी कर रहे होते हैं, मतलब एंट्री कर रहे होते हैं, ठीक है। तो मार्केट क्या होगा कि थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे इस तरह से कंसोलिडेट करेगा, मतलब इसको हम यहाँ पे बोल सकते हैं मार्केट जो है ना कि कंसोलिडेट कर रहा है या कंसोलिडेशन अभी चल रहा है इस टाइम, ऐसा हम यहाँ पे बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जब ये, ये बॉक्स जो आप देख रहे हैं रेक्टेंगल, अगर ये नीचे की तरफ ब्रेक कर जाएगा तो आप समझिए कि नीचे जाएगा मार्केट, अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेक कर जाएगा तो मतलब यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ निकल जाएगा, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन, यानी डिस्ट्रीब्यूशन जहाँ पे भी लोग, लोग सेल कर रहे होंगे, यानी सप्लाई जब बढ़ेगी तो चांसेस काफ़ी हाई रहते हैं मार्केट फिर से वो नीचे की तरफ आएगा, ठीक है। ये तीसरा मैंने आपको फेज बता दिया। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ चौथा फेज कौन सा होता है। ये डिस्ट्रीब्यूशन फेज मैंने आपको बताया, यहाँ पे एडवांसिंग फेज के बाद डिस्ट्रीब्यूशन फेज बनेगा। उसके बाद मार्केट क्या होगा कि नीचे की तरफ आना शुरू करेगा, तो ये ऐसे ऐसे मार्केट नीचे आएगा, ठीक है, ऐसे मार्केट नीचे आएगा। थोड़ा इसको मैं सही तरीके से बना देता हूँ, यहाँ से आया ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा कि मार्केट ये लोअर हाई इसको बोलेंगे, ठीक है, और इसको बोलेंगे लोअर लो, इसको बोलेंगे लोअर हाई, इसको बोलेंगे लोअर लो, ठीक है। इस जब ये मार्केट नीचे की तरफ आता है तो इस पूरे फेज को हम क्या बोलते हैं, डिक्लाइनिंग फेज, ठीक है, डिक्लाइनिंग फेज हम इसको बोलेंगे। क्लियर है इतना? डिक्लाइन, ये चौथा फेज हो गया डिक्लाइनिंग फेज। इसमें क्या होता है, मतलब ट्रेंड जो होता है वो डाउन की तरफ आने लगता है। अब यहाँ पे जब डाउन की तरफ आता है तो एकदम ऐसे बिल्कुल एक, एक सीधी रेखा में नहीं आएगा, थोड़ा सा क्या करेगा वो यहाँ से रिट्रेस करेगा, ठीक है, रिट्रेस करेगा या पुल बैक कह लीजिए या फिर आप करेक्शन कह लीजिए, ठीक है। यहाँ से रिट्रेस करेगा तो ये एक नया लोअर हाई बनाएगा, ठीक है। लोअर हाई इसलिए कह रहे हैं क्योंकि डाउन ट्रेंड में है, ठीक है। अब यहाँ से क्या होगा कि इस पुराने लोअर लो को ये ब्रेक करके और नीचे आएगा, एक नया लोअर लो बनाएगा, फिर यहाँ से पुल बैक करके ऊपर जाएगा तो एक नया लोअर हाई बनाएगा, क्योंकि ये जो पुराना लोअर हाई था इसको ब्रेक नहीं किया है, ठीक है, ब्रेक नहीं किया। अगर ये फिर से नीचे आया तो एक फिर से नया लोअर लो बनाएगा, फिर से रिट्रेस करेगा तो एक नया लोअर हाई बनेगा। ये मार्केट तब तक ऐसे ही चलता रहेगा जब तक पुराना जो लोअर हाई था उसको ब्रेक ना करे। मान के चलते हैं मार्केट यहाँ आया, नया लोअर लो लगाया, उसके बाद मार्केट सीधा निकल गया इसके ऊपर। इस लाइन को यहाँ से ऐसे आप ड्रॉ कर खींच दीजिए, अगर इसके ऊपर निकल गया तो समझिए इसने पुराना लोअर हाई को ब्रेक कर दिया। अब हो सकता है कि यहाँ से ट्रेंड रिवर्सल हो जाए, मतलब यहाँ से ऊपर मार्केट कंटिन्यू कर सकता है। इसमें जरूरी नहीं कि ऐसा हो, हो सकता है कि यहाँ से जाके फिर से वो नीचे की तरफ आ जाए, ठीक है। लेकिन वो तब तक ऊपर नहीं जाएगा, मिनिमम इसकी रिक्वायरमेंट जो होती है वो पुराने लोअर हाई को वो ब्रेक करना चाहिए। जब यहाँ पे ब्रेक करे तो समझ लीजिए दया कुछ तो गड़बड़ है, यहाँ से रिवर्सल हो सकता है। तो आप अपना पोजीशन कट कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ पे शॉर्ट किया है या फिर सेल किया है तो अपना पोजीशन आप एग्जिट कर सकते हैं जब पुराना लोअर हाई उसने ब्रेक कर दिया तो, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट होता है। अब ये च-, ये इसको क्या बोलते हैं, डिक्लाइनिंग फेज। मैंने चार फेज आपको बता दिए। जब ये डिक्लाइनिंग फेज कंप्लीट हो जाता है तो फिर से वही पहले नंबर का वो जो सीन होता है वो चालू हो जाता है। तो मैं आपको अगर बताऊं तो यहाँ से ये, ये क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूशन फेज हुआ, इसके पहले जो है कि एडवांसिंग फेज हुआ, यहाँ पे जो है कि आपका, अ, एक्युमुलेशन फेज हुआ, ये आपका डिक्लाइनिंग फेज हो गया, ये डिक्लाइनिंग हो गया, ये आपका एडवांसिंग हो गया, ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, ये एक्युमुलेशन हो गया। अब यहाँ से फिर से कौन सा फेज आ जाएगा, फिर से यही एक्युमुलेशन वाला फेज आ जाएगा। मतलब अब यहाँ पे लोग अपना शेयर या जो भी crypto स्टॉक है कुछ भी यहाँ पे अब बाई करना शुरू करेंगे धीरे धीरे, ठीक है। तो मार्केट अगर आप ऐसे देखेंगे तो यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा, मतलब थोड़ा ऊपर इसी एक रेंज में, मतलब ये आपका ये रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा, ये वाला जो नीचे है ये सपोर्ट की तरह काम करेगा, ठीक है। इसी रेंज में market up and down up and down करता रहेगा। जिधर भी ब्रेकआउट होगा, चाहे नीचे की तरफ चाहे ऊपर की तरफ ब्रेकडाउन होगा तो नीचे ब्रेकडाउन बोलते हैं, ऊपर होगा तो ब्रेक, ब्रेकआउट ऊपर होता है, ठीक है। तो उधर आपको फिर ट्रेड लेना है। फिर अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट किया तो फिर से क्या होगा कि आपका जो है एडवांसिंग फेज यहाँ से चालू हो जाएगा, ठीक है, एडवांसिंग फेज। और जब ये नीचे की तरफ आ जाएगा तो आपका जो डिक्लाइनिंग फेज है वो पुराना, मतलब फिर से वो उसने कंटिन्यू कर दिया इस तरह से, ठीक है। तो मार्केट हमेशा क्या होता है, जब आप ऐसे सोचते हैं जैसे मार्केट यहाँ से ऊपर गया तो आपको लगेगा अरे यार ये इतना ऊपर आ गया मार्केट, अब यहाँ से क्या होगा, चलो अब नीचे की तरफ जाएगा। मतलब हम ऐसा सोचते हैं, जो बिगनर्स होते हैं वही सोचते हैं, एक बार ग्रीन बनाया तो एक बार रेड बनाएगा, एक बार ग्रीन बनाएगा, एक बार रेड बनाएगा, ऐसे कैंडल बनता है, ऐसा नहीं बनता है, ठीक है। उसको देखिए यहाँ पे फेज की मैं एग्जांपल दे रहा हूँ ना, यहाँ पे एक तरह से फेज ही है, ठीक है। ये आप देखिए ये आपका फेज है, इसको हम कंसोलिडेट भी कह सकते हैं, है ना, कंसोलिडेशन फेज इसको आप बोल सकते हैं। फिर ब्रेकआउट हुआ तो ऊपर की तरफ निकल गया। और आपको मैं एग्जांपल अगर दिखाऊं तो आप इधर थोड़ा आ जाइए, यहाँ पे आप देखिए जैसे ये वाला जोन है, ये क्या है, ये डिस्ट्रीब्यूशन फेज हो गया, है ना, डिस्ट्रीब्यूशन फेज। यहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन मतलब यहाँ पे सेलिंग हो गई, जो भी अपना लोग यहाँ से बाइंग किए थे उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग किया, उसके बाद मार्केट नीचे आ गया, ठीक है। इस तरह से जैसे कि आप यहाँ छोटा सा देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूशन फेज है, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्यूमुलेशन फेज है, ठीक है। और आप एग्जाम्पल आप देख लीजिए, मार्केट इसी तरह से ही रन करता है। यहाँ पे आप देखिए ये जोन जो है ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन जोन मैं बोल रहा हूँ, फेज आप ऐसा समझ लीजिएगा, ठीक है। कभी कभी शब्दों में त्रुटियाँ हो जाती हैं। आप एक्यूमुलेशन फेज में भी ट्रेड कर सकते हैं, एडवांसिंग फेज या डिक्लाइनिंग फेज में भी आप ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपको तरीके अलग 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 हो जाते हैं। जैसे कि अगर मान के चलते हैं ये यहाँ पे अगर ये फेज है, जैसे कि ये वाला है, तो इस फेज में आपको क्या करना है, जब तक ये कहीं से ब्रेकआउट नहीं होता तब तक आपको लॉन्ग नहीं करना है। अगर आप यहाँ पे चाहें तो लॉन्ग कर सकते हैं, बस थोड़ा ऊपर जाके, मतलब ये रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा, ये सपोर्ट की तरह काम करेगा, तो बीच में भी आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे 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 जब करेगा तो। अब यहाँ पे देखिए ये भी आपका जो है ना कि यहाँ से क्या था, डिक्लाइनिंग था, उसके बाद यहाँ पे फिर से एक्यूमुलेशन जोन में आ गया, जो कि कंसोलिडेशन में चला जाएगा, ऊपर डाउन अप एंड डाउन करेगा, अगर ब्रेक हुआ नीचे तो नहीं तो नहीं तो फिर ऊपर, ठीक है, इस तरह से यहाँ पे जाता है। अच्छा, हम इसको जो है ना कि दो शब्दों में भी हम ऐसा कह सकते हैं। जो पहला है वो हो जाएगा आपका कि ट्रेंडिंग मार्केट, ठीक है, ट्रेंडिंग मार्केट। दूसरा हो जाएगा आपका रेंजिंग मार्केट। ऐसे ये सब फेज वेज को अगर आप साइड करेंगे तो दो तरीके का, एक ट्रेंडिंग हो गया, ट्रेंडिंग यानी मतलब आपका ये ऊपर की तरफ जा रहा है तो ये अप ट्रेंड हो गया इसको, ठीक है, या डाउन की तरफ अगर आ रहा है लगातार तो वो आपका होता है डाउन ट्रेंड। तो ट्रेंडिंग मार्केट मतलब दो ट्रेंड होते हैं, एक तो डाउन ट्रेंड होता है, एक अप ट्रेंड होता है। और रेंजिंग का क्या होता है, जब मार्केट जो है ना कि एक ही जोन में ऐसे अप एंड डाउन कर रहा है, मतलब आप इसको कंसोलिडेट जब ये कर रहा होता है, एक्यूमुलेशन फेज भी हो सकता है या फिर आपका डिस्ट्रीब्यूशन फेज भी हो सकता है, तो उसको हम बोलते हैं रेंजिंग मार्केट, ठीक है। ज़्यादातर अगर आप देखते हैं ना, जो ट्रेंडिंग मार्केट होता है most of the time thirty percent trending market होता है और सेवेंटी परसेंट जो होता है वो आपका रेंजिंग मार्केट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि रेंजिंग मार्केट में आपको कैसे ट्रेड लेना होता है और ट्रेंडिंग मार्केट में आपको कैसे ट्रेड लेना होता है। क्लियर है आपको? वो मैं तब बताऊंगा जब इस वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों का प्यार झलकेगा, है ना, तभी थोड़ा सा मन से ये विचार आएगा, यार चलो आप लोग इतना प्यार दे रहे हो, चलो मेहनत मैं करता हूँ आप सभी के लिए, ठीक है। तो मैंने क्या बताया आपको कि ट्रेंडिंग मार्केट में आपको कैसे ट्रेड लेना होता है, कितना टारगेट, कितना रजिस्ट-, मतलब, अ, एसएल आपको रखना होता है। रेंजिंग मार्केट में भी आप कैसे ट्रेडिंग प्लान कर सकते हैं, क्योंकि 70% जो टाइम होता है वो रेंजिंग में ही, साइडवेज आप कह लीजिए, साइडवेज भी उसको यहाँ पे हम बोलते हैं, साइडवेज मार्केट में भी आप पैसे बना सकते हैं, ठीक है, जिसको हम रेंज बाउंड भी बोलते हैं। ऊपर एक रेजिस्टेंस होता है, नीचे आपका सपोर्ट होता है। और ट्रेंडिंग मार्केट है तो ट्रेंडिंग मार्केट में भी आप पैसा बना सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, लाइक करिए ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की नॉलेज और सब कुछ यहीं पे आपको मिलने वाला है ना। तो मिलते हैं फिर किसी अनदर टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.